वो एक जंगल का घना इलागा था चारो और अजीब से धूंद फैली हुई थी उस धूंद की वज़े से अशोक को ड्राइविंग करने में बहुत मुश्किल हो रही थी अशोक की कार एक संसान सड़क पर धीमेर अफतार से चल रही थी उस सड़क को दिखकर ऐसा मालूम होता था जैसे वो सड़क जंगल को चीर कर बनाई गई थी शाम के पाँच बच चुगे थे रात के बादल उस जंगल के आसपास मनराने लगे थे अशोक पूरे साथ घंटों से ड्राइविंग कर रहा था उसे अपना शरीर बहुत दुखता हुआ सा महसूस हो रहा था उसकी पतनी दिख्षा को आप उल जंसी होने लगी थी तुम पूरे दो घंटे से इस जंगल में ड्राइविंग कर रहे हो मगर ये जंगल है कि खतम होने का नाम ही नहीं ले रहा है आखिर हम दोनों अपनी मंजिर पर कब तक पहुँचेंगे इस इलाके में इंटरनेट लगभग ना के बराबर चलता है दिख्षा लेकिन इस मैप के अनुसार बस हम पहुँचने ही वाले हैं अशुक की बात सुनकर दिख्षा सीट पर रखे हुए उस मैप को उठा कर देखने लगी मगर मैप दिख्षा की समझ से बाहर था एक तो यहां आसपास कोई नजर भी तो नहीं आ रहा है जिससे हम आगे का रास्ता पूछ सके कमान दिख्षा आगे का रास्ता मुझे पता है हमें केवल यह पूछना है कि गाड़ी को और कितनी दूर अभी और चलना है तभी अशोक की नजर एक घने पेड़ पर पड़ी उसने देखा उस पेड़ के नीचे एक बुढ़ा व्यक्ति खड़ा हुआ था अशोक अपनी गाड़ी रोकते हुए दिख्षा की और देखकर मुस्कुराते हुए बोला अगर भगवान से कुछ और मांग लेती न तो वो मिल जाता हमें क्या कहना चाहते हो तुम वो सामने देखो वहाँ एक बुढ़ा विक्ति खड़ा हुआ है शायद इसी इलाके का रहने वाला होगा ये हमें बता सकता है कि हमारी मंजिल और कितनी दोर है अशोक अपनी गाड़ी से बाहर निकल कर उस बुढ़े विक्ति के नजदीक आकर खड़ा हुगया उस बुढ़े विक्ति के गाल पिचके हुए थे उसका शरीर शरीर के नाम पर केवल हट्डियों का डाँचा था उस बुढ़े का चेहरा देखकर एक बार को तो दिक्षा काप कर रह गई उस बुढ़े की आखों में जिंदगी नाम की कोई चीज नहीं लग रही थी वो बुढ़ा फटी फटी आखों से अशोक की और देखते हुए बारी आवाज में बुला व्यक्ती कान हो तुम जी मेरा नाम अशोक है और ये मेरी पत्नी है मैं दिल्ली का रहने वाला हूँ और मैं पेशे से एक बहुत बड़ा बिजनसमैन हूँ तो फिर तुम यहां क्या कर रहे हो तुम है तो शहरों में होना चाहिए जी दरसल मुझे दक्षिनी बाड़ी जाना है और यहां पर मुबाइल के नेटवा काम नहीं कर रहे है क्या आप बता सकते हैं कि यहां से दक्षिनी बाड़ी कितनी दूर रह गया है वो क्या है बाबा, कुछी देर में रात हो जाएगी। अशुक की बात सुनकर, उस बुढ़े के चेहरे पर एक पल को खौप का साया लहराने लगा। और अगले ही पल उसके होटों पर रहसे मही मुस्कुराहट आ गई। मैं जानना भी नहीं चाहता हूँ, और मैं वहाँ एक होटल बनाना चाहता हूँ, और मैंने इसके लिए सरकार से इजाज़त भी ले लिये। दक्षणी बाड़ी और कितने किलोमेटर दूर रह गया है तो आपकी बहुत क्रिपा होगी। विना शेकालं विपृत बुद्धी। तुम अपनी मंजिल के बहुत करीब हो। दक्षणी वाड़ी सिर्फ यहां से 20 किलोमेटर दूर रह गया है। बुड़ी की बात सुनकर अशोक और दिक्षा काहल में बैठ गया है। अशोक ने ड्राइव करने शुरू कर दी। तुमने उस बुड़े की आँखों पर गौर किया? ऐसा लगता था जैसे उनमें जिन्दगी नाम की कोई चीज ही ना हूँ. मैं तो अंदर तक काप गई थी। यह गाओं के लोग ऐसे ही होते हैं दिक्षा तुम भी ना जरा से बात पर डर जाती हो। करिब साथ बजे। अशोक की कार एक पुराने स्टाइल के बने हुए मकान के सामने खड़ी थी। उस मकान के गाडन में एक तीस बर्षी अब बेहत सुंदर दिखने वाली महिला तेजी से टहल रही थी। अशोक और दिक्षा को देखकर वो महिला मुस्कुराती हुए उन उस महिन नाइटी को गौर से देखने पर उस महिला का शरेर साफ साफ देखा जा सकता था। दिक्षा चारो और आँखे फाड़ फाड़ कर देखने लगी। उसने देखा कि दक्षणी बाड़ी में मात जैसा सन्नाटा बसरा हुआ था। एक बात दिक्षा को बहुत ही अज रो गई क्योंकि जंगल में काफे दूंद फैली वही थी वह सुंदर महिला बेहद रहस्यमाई डंक से मुस्कुराते हुए बोली। यह पहाड़ी इलाका घने जंगलों से भरा हुआ है यहां अकसर दूंद चाही रहती है। आजीब बात है मैं आपको देखकर इतना एक्स अजीब सी आवाजों से गुमुझ जूठा जैसे बहुत सारी महिला है आपस में मिलकर बोरी तरह से चीख रही हो। वहां पर अजीब सा शोर उत्पन हो गया। उस शोर को सुनकर दिक्षा बोरी तरह से डर गई और अशोक के बिलकुल नजदेक चिपक कर आकर खड़ी हो ये कैसी आवाज अशोक? डरने की कोई बात नहीं है ये जंगली इलाका है इंसानों के लिए सोने का वक्त होता है मगर बेडियों और जानवरों के लिए ये जागने का वक्त होता है ऐसे सर्दी बहुत ज्यादा है अब तुम दोनों को अंदर आ जाना चाहिए अशोक और कामिने उस बड़े से मकान के अंदर चले गए मगर अंदर जाकर वो दोनों हैरत से उस मकान की भव्यता देखने लगे बाहर से वो मकान इतना आलिशान नहीं मालुम दिखाई देता था जितना कि वो अंदर से बना हुआ था अशोक ने देखा कामिने उन दोनों को एक बड़े से हॉल में ले गई जहाँ पर एक बहुत बड़ी डाइनिंग टेबल सजी हुई थी उस डाइनिंग टेबल पर रखे भोजन में बहुत अच्छी सुगंदारी थी अशोक को बहुत तेज भूक लगी थी वह तुरंद हाथ धोकर डाइनिंग टेबल की चेर पर बैठ गया मगर दिक्षा की भोख मर चुकी थी उसे वहाँ पर अजीब सा महसूस हो रहा था दिक्षा को ऐसा लग रहा था मानों की वह पृतिवी पर ना मौजूद होकर किसी और ग्रह में पहुंच गई हो अशोक की ठेक सामने की चेर पर कामिनी बैठी हुई अशोक को लगातार अजीब सी निगाहों से देखे जा रही थी अशोक खाना खाने में ब्यस्त हो गया तफिय अचानक अशोक को कुछ याद आया और वो कामिनी की और देखकर बोला माफ कीजिएगा कामिनी जी मुझे बहुत तेज भूख लगी थी और मुझसे भूख कंट्रोल नहीं होती तो मैं आपसे खाने की पूछना ही भूल गया कोई बात नहीं मैं रात में खाना नहीं खाती सिर्फ कॉफी पीती हूँ ये खाना मैंने सिर्फ तुम दोनों के लिए ही बनवाया है इतना बोलकर कामिनी दिख्षा की और अजीब से अंदाज में देखकर बोली तुम खाना क्यों नहीं खा रही दिख्षा मुझे भूख नहीं है कामिनी दिख्षा की और देखकर अजीब से अंदाज में बोली कोई बात नहीं ये पहाड़ी इलाका है कुछ दिनों बाद यहां की तरह ताजी हवा खाकर तुम्हें भी भूख लगने लगेगी खाना वाकर बहुत लाजबाब बनाये कामिनी जी यगिन मानिये मैं इतना लजीज खाना इससे पहले कभी नहीं खाया मेरा तो पेट भर गया अशोक के इतना कहते ही दो सुन्दर इस्त्रियां उस कमरे में आ गई और खाने के जूठे बरतन उठा कर ले गई तुम दोनों बहुत ज़्यादा ठक गए होंगे न वस्ता कर दी जाए कामिनी की बात सुनकर अशोक पहली बार चौंका अशोक को कामिनी की ये बात बहुत ही अटपटी लगी दिक्षा भी कामिनी को हैरत भरी निगाहों से देखने लगी तुम दोनों तो ऐसे देखर हो जैसे मैंने बड़ी अजीब बात बोलती हो नहीं नहीं कामिनी जी ऐसे कोई बात नहीं है लेकिन हम भला अलग-अलग रूम में क्यों सोऊंगे दिक्षा मेरी पत्नी है तो जाहिर सी बात है हम दोनों एक ही रूम में सोऊंगे न तुम्हारे लिए अजीब और नई बात होगी अशोग मगर ये दक्षणी बाड़ी है यहां के नियम और काइदे बाकी दुनिया से थोड़े अलग है और मुक्तलिफ है ये तुम्हारी पहली रात है धीरे धीरे जान जाओगे कामिनी उन दोनों को एक आलिशान रूम में ले गए उस रूम में सुक सुविधा की हर चीज मौजूद थी वहाँ एक बड़ी शीसे की खिड़की भी लगी वही थी उस शीसे की खिड़की से दक्षणी बाड़ी का पूरा इलाका देखा जा सकता था कामिनी अशोक की और रहसमय अंदाज में देखकर बोली अगर तुम्हें दर्वाजा खटकताने की आवाज आये तो दर्वाजा मत खोलना सोचाओ इतना बोलकर कामिनी वहाँ से चली गई और अशोक सवालिया नजरों से अपनी पतनी दिख्षा की और देखने लगा कामिनी के जाते ही दिख्षा सवालिया अंदाज में अशोक की और देखकर बोली कामिनी जी के कहने का मतलब क्या था? रात में कौन दर्वाजा खटकटाएगा? मेरे भी कुछ समझ में नहीं आया दिख्षा कि आखिर वो कहना क्या चाहती थी? तुमने एक बात पर गौर किया अशोक कामिनी जी ने हमारे साथ डिनर नहीं किया अरे उन्हें भोक नहीं लगी होगी यार इस बात पर इतना टेंशन लेने की क्या जरूरत है? रित्वी से अलग है क्या? अशोक, मुझे तो अब यहाँ पर बहुत ही अजीब सा महसूस हो रहा है कुछ ठीक नहीं लग रहा है मेरी बात सुनो, यह जगा हम दोनों के लिए नहीं नहीं है यहां के लोग नहीं है, यह एक छोटा सा टाउन है और भारत में ना जाने कितने ऐसे चोटे-चोटे टाउन है जहांके रिती और रिवाज शहरों से बहुत अलग होते है इस टाउन के रहने वाले लोगों ने भी ऐसे ही उल्टे सीधे रिती रिवाज बना लिये होंगे इसमें इतना चिंता करने की क्या बात है? अशोक और दिख्षा कुछ देर बात बाते करते करते गहरी नीन में सो गया है अचानक आधी रात के बाद दिख्षा की किसी के कराने की आवाज सुनकर राप खुल गई दिख्षा तुरंट उटकर बैठ गई और इधर उधर देखने लगी उसने देखा अशोक गहरी नीन में सो रहा था दिख्षा उस आवाज को गौर से सुनने लगी उसने मेहसूस किया कि आवाज उसके कमरे के बाहर से आ रही थी जैसे की कोई स्त्री कमरे के बाहर बैठी हुई दर्ज से करा रही हो अशोक उठो, देखो अपने कमरे के बाहर को इस्तरी करा रही है मगर अशोक गहरी नीन में था दिख्षा ने अशोक को उठाने का प्रयास किया मगर अशोक तस से मसनी हुआ उस इस्तरी के कराने की आवाज लगातार तेज होती जा रही थी मगर अशोक की निन खुलने का नाम ही नहीं ले रही थी मानो कि वो आवाज अशोक के कानों तक पहुंच ही नहीं रही थी ये देखकर दिख्षा बुरी तरह से परिशान हो उठी सच तो ये था कि उस औरत के कराने की आवाज दिख्षा को अब परिशान करने लगी थी उसे अब उस आवाज से अजीब सी बेचैनी मैसूस होने लगी दिख्षा उठकर कमरे के दर्वाजे के पास चली गई वो दर्वाजा खोलने ही वाली थी कि तब ही उसे कामिनी की बात याद आ गई लेकिन उसके मन में एक जिग्यासा भी उत्पन हो चुकी थी कि आखिर कमरे के बाहर कौन थी और उसे क्या तकलिफ थी दिख्षा बड़ी आश्ता से कमरे का दवार खोलकर बाहर आ गई उसने देखा कि एक इस्तरी ब्लैक कलर का गाउन पहने हुए उसकी और पीट किये हुए बैठी करा रही थी दिख्षा को ना जाने क्यूं वो इस्तरी बहुत ही जानी पहचानी मैसूस हुई कौन हो आप दिख्षा की आवाज सननाटे में गौंज गई अचानक वो इस्तरी रोती हुई घर के बाहर जाने लगी अरे आप कहा जा रही है मेरी बात तो सुनिए क्या तकलीफ है आपको और आप रो क्यों रही है मगर वो इस्तरी दिख्षा की बात का जवाब दिये बगए तेजी से गेट के बाहर खड़ी हो गई बाहर भेंकर धंड थी तेज हवा की साथ-साथ हलकी-हलकी बर्फ बारी भी हो रही थी दिख्षा उस इस्तरी से थोड़ी दूर खड़ी होकर बोली आप जवाब क्यों नहीं देती आप दर्द से कराहा क्यों रही है दिक्षा देरे देरे कदमों से उस इस्त्री के नजदीक चली गई वो इस्त्री अभी भी धीमी धीमी आवाज में रो रही थी उसकी आवाज में एक अजीब सा दर्द था जो दिक्षा को अंदर तक भी जैन कर दी रहा था दिख्षा उस इस्त्री के कंदे पर हाथ रखने ही वाली थी कि तभी उस इस्त्री ने अपना चेहरा दिख्षा की और कर लिया उस इस्त्री का चेहरा दिख कर दिख्षा की आँखे दहशत से फटी की फटी रह गई ब्यानक और शरीर का खून जमा देने वाली ठंड में दिक्षा का पूरा शरीर पसीने से ना उठा उसके दिल की धड़कन की रफ़तार बेहत तेज हो गई दिक्षा को ऐसा लग रहा था जैसे कि कुछ दिर बाद उसका दिल उसके सीने से बाहर निकल कर आ जाएगा दिक्षा ने देखा उस इस्त्री का चहरा बेहत भैनक था उसकी आँखे बिलकुल नीली थी उसके चहरे की खाल उसके चहरे की हट्डी से चिपकी हुई थी अचानक उस भ्यानक स्त्री ने रोना बंद कर दिया और दिक्षा को देखकर अजीब से अंदाज में हसने लगी दिक्षा ने उस भ्यानक स्त्री को धक्का देने की कुशिस की ही थी मगर जैसे ही दिक्षा के हाथ उस भ्यानक स्त्री के जिस्म पर पड़े दिक्षा को सब कुछ घूमता हुआ सा महसूस हुआ उसे ऐसा महसूस हुआ जैसे कि वो जमिन की गहराईों से समाती चली जा रही हो कुछी देर के बाद उसे अपने शरीर बेजान सा होता हुआ महसूस होने लगा दिक्षा बेहोशी की गहराईों में समा गई बेहोश होने के कुछी शणों बाद दिक्षा को ऐसा महसूस हुआ जैसे कि कोई उसे बहुत दोर से पुकार रहा हूँ उसे ऐसा महसूस हो रहा था जैसे कि उसका शरीर किसी कुएं के अंदर पड़ा हुआ हूँ और पुकारने वाले की आवाज बहुत दोर से उसके कानों में टकरा रही हो दिक्षा उठने की कोशिस कर रही थी मगर वो चाह कर भी उठनी पा रही थी दिक्षा ने अपनी पूरी ताकत लगा कर अपने शरीर को हिलाने की कोशिस की मगर उसकी ये कुशिस भी नाकाम हो गई बड़ी मुश्किल से उसने अपनी आँखे खोली तो उसने देखा कि वो उसी रूम के बेट पर लेटी हुई थी जिस रूम में वो कुछ दिर पहले बाहर निकली थी वो अशोक के साथ ही बेट पर लेटी हुई थी अशोक अभी भी गहरी नीन में सो रहा था मगर दिक्षा सिर्फ अपनी आँखे ही दरुदर गुमा पा रही थी उसका शरीर काम नहीं कर बा रहा था अचानक उसकी नजर कमरे की चछट के उपर पड़ी उपर का नजारा देखकर दिक्षा के खून में डर की एक लहर दोड़ गई उसने देखा कि चछट पर वही औरत थी उसका वो चहरा पूरी तरह से सर चुका था उसके लंबाई कम से कम दस से बारा फूट के आसपास हो चुकी थी वो दिक्षा को खा जाने वाली नजरों से घूर रही थी उस भयानक दिखने वाली औरत के बाल इतने लंबे थे कि वो दिक्षा के गालों को चूर रहे थे उसकी आखों का रंग बिलकुल लाल था उसके चेरे को देखकर दिक्षा को ऐसा महसूस हो रहा था मानो उसके शरीर से खून की एक बून ने चोड़ ली गई हो दिख्षा खुद को बहुत ज्यादा बेवस महसूस कर रही थी दिख्षा बेवसी के आलम में एक बार फिर अपनी आखे गुमा कर अशोक की और देखने लगे दिख्षा ने पूरी ताकत लगा कर चीखना जाहा मगर उसकी ये कोशिस भी नाकाम हो गई डर और दहशत की वज़य से उसने अपनी आखे बंद कर ली मगर जैसे उसने अपनी आखे बंद की एक अजीब से दुरगंद उसकी नाख से टकराई गवरा कर उसने जैसे ही आखे खोली तो उसने देखा वो औरत जो अब तक छट पर जिपकी हुई थी अब उसकी बेहत करीब थी वो उसकी ठीक उपर थी उसके ब्यानक जहरे को देखकर दिख्षा की आखों से बेवसी के आंसू बहने लगे और उसका शरीर डर से कपकपानी लगा दिख्षा की बेवसी पर वो ब्यानक औरत मुस्कुरानी लगी और उस ब्यानक औरत ने बहशी अंदाज में मुस्कुराते हुए बारी आवाज में कहा दक्षणी बारी में तुमारा स्वागत है इतना कहकर वो बहनक औरत अजीब से अंदाज में हस्ती हुई दिक्षा के शरीर पर चिपक गई दिक्षा एक बार फिर अपने आपको गहराईों में डोपता हुआ मैसूस करने लगी उस बहनक इस तरी के शरीर से फूट रही असहनिय दुरगत अब दिक्षा के लिए असहनिय होती जा रही थी दिक्षा अपनी पूरी ताकत लगा कर चीखने का प्रयास करने लगी मगर इस बार भी उसके हलक ने उसका साथ नहीं दिया उसे अपना दम गोटता हुआ सा महसूस होने लगा दिक्षा अपनी आँखे कसकर बंद की हुई थी बहुस बहुस बहानक औरत से अपने आपको छुडाने का भरपूर प्रयास कर रही थी मगर दिक्षा के शरीर का एक भी अंकामनी कर रहा था तफिक्षा को अपने गर्दन पर कुछ चुपता हुआ सा महसूस हुआ कुछ यंबाद दिक्षा को ऐसा लगा जैसे कि कोई उसे बहुत दोर से बुकार रहा हूँ अचानक दिक्षा ने अपना शरीर उड़ता हुआ सा महसूस किया अचानक दिक्षा के कानों में अशो की आवाज डखराई मगर इस बार आवाज उसे साप साप सुनाई दी थी आवाज सुनकर अचानक दिक्षा ने अपनी आखे तुरंद खोल दी मगर सामने का मंजर देखकर दिक्षा की हैरत के इंतिहा नहीं रही दिक्षा ने देखा कि वो उसी डाइनिंग टेवल की चेर पर अशोक के बगल में बैटी हुई थी जहां कुछ घंटे पहले वो और अशोक डिनर कर रहे थे और डिनर करने के बाद कामिनी उन दोनों को उनके कमरे में छोड़ कर चली गई थी दिक्षा ने देखा अशोक डिनर कर रहा था और कामिनी उसे रहस्यमई नजरों से देख रही थी तभी कामिनी दिक्षा की और देख कर बोली तुम खाना क्यों नहीं खा रही दिक्षा? दिक्षा के दिमाग ने काम करना बंद कर दिया उसे समझ नहीं आया कि आखिर उसके साथ क्या हो रहा था दिख्षा सोचने लगी कि शायद कुछ शन बाद वो फिर बेहोश हो जाएगी और उसके आग फिर कमरे में खुलेगी मगर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ दिख्षा की बुद्धी ने काम करना बंद कर दिया वो गहरी सोच में पड़ गई कि वो एक ही पल को दुबारा कैसे जी सकती है वो सोचने लगी इस वक जो उसके आखों के सामने है वो सपना है या कुछ घंटे पहले जो उसके साथ घटित हुआ वो सपना था सच तो ये था कि दिख्षा हकीकत और सपने में फर्क भूल चुकी थी दिख्षा हैरत भरी और पटी-पटी आँखों से उस द्रिश्य को देख रही थी जिस द्रिश्य को वो कुछ दिर पहले देख चुकी थी कुछ दिर बाद कामिनी रहस्य में अंदाज में मुस्कुराती हुई दिख्षा और अशोक को उनके कमरे तक छोड़ कर आ गई सब कुछ ठीक वैसा ही हुआ जैसा कि कुछ घंटे पहले हुआ था दिख्षा को हैरान और परिशान देखकर अशोक ने चिंतन भरे लहजे में दिख्षा से पूछा क्या हुआ दिख्षा तुम ठीक तो हो डाइनिंग टेबल पर भी मैंने देखा कि तुम मुझे और कामिनी जी को घुर घुर कर देखे जा रही थी दिख्षा कापते हुए लहजे में अशोक की और देखकर बोली हमें यहां सिफ आपस चलना चाहिए अशोक लगता है उस बूढ़े ने सही कहा था तुम कहीं पागल तो नहीं हो गई अचानक तुम्हें क्या हो गया मैं पागल नहीं हूँ अशोक वो भायानक घटना मेरे साथ घटित हुई है अगर मैं उसके बारे में तुम्हें बता दू तो पता नहीं तुम मेरी बात पर यकीन करोगे भी या नहीं और सच तो ये है कि मैं अभी भी बहुत ज़्यादा कन्फियूज हूँ मुझे लग रहा है कि मैं अभी भी भायानक सपना देख रही हूँ दिक्षा देखो तुमने काफी लंबा सफरताय किया है और मुझे लगता है कि तुम्हारे उपर ठकान हावी होने लगी है सोजाओ कल बात करते हैं तब दिक्षा ने टेवल पर रखा हुआ चाकू उठा लिया और उस चाकू से अपनी उंगली पर आहिस्ता से छोटा सा वार कर दिया उसकी उंगली से खोवन उचलने लगा दिक्षा दर्द के मारे तडब उठी पागल हो गई हो क्या? ये क्या कर रही हो तुम? किसी भी हाल में संभव नहीं है ये असंभव है दिक्षा ये क्या बडबड आ रही हो? क्या हो गया है तुम्हें? दिक्षा एक ही सांस में अपने साथ घटी तो उस बेहानक घटना को बताने लगी पूरी घटना सुनने के बाद अशोक दिक्षा के चहरे को बहुत गौर से देखने लगा वो दिक्षा को ऐसे देख रहा था जैसे कि दिक्षा का मानसिक संतुलन सही ना हो मतलब तुम ये कहना चाहती हो कि कुछ घंडे पहले कामिनी जी हम दोनों को इसी रूम में छोड़ कर गई थी और हम दोनों सो गए उसके बाद तुम्हार यहां किसी कमरे के बाहर किसी इस्त्री की आवाद से खुल गई और तुम दर्वाजे के बाहर चली गई वहाँ तुमने वो सब कुछ देखा जो तुमने मुझे अभी बताया और तुमने अपने आप को फिर से उसी जगा पर और उसी वक्त में मौझूद पाया जिस वक्त तुम डाइनिंग टेबल पर मेरे साथ डिनर कर रही थी मतलब तुम वक्त में कुछ घंटों पहले दुबारा वापस लौट गई और यह भी यह सब कुछ तुम्हारे साथ फिर से दुबारा हो रहा है हाँ अशोक मेरे साथ बिलकुल यही हुआ है दिख्षा की बात सुनकर अशोक जोर-जोर से हसने लगा कम ओन दिख्षा सोजाओ मुझे बहुत नींदारी है हम इस टॉपिक पर कल सुबा बात करेंगे इतना बोलकर अशोक बेट पर लेट गया और कुछी देर में गहरी नीन में खर राटे लेने लगा मगर दिख्षा की आँखों से नीन को सो दूर थी वह अभी भी खड़ी हुई सोते हुई अशोक को आँख फाड़ फाड़ कर देखे जा रही थी दिख्षा काफी देर तक ऐसे ही खड़ी रही वह समझ गई कि अशोक उसकी बात का यकीन नहीं करेगा दिख्षा अशोक के पास जाकर लेट नहीं वाली थी कि तभी उसके कंधे पर पीछे से किसी ने हाथ रखा उस कमरे में दिख्षा और अशोक के अलावा और कोई मौजूद नहीं था दिख्षा ने जैसे ही पलट कर देखा तो उसकी आँखे हैरत और दहशत से फटी की फटी रह गई उसने देखा कि पीछे अशोक खड़ा हुआ उसे देखकर अजीब से अंदाज में मुस्कुराए जा रहा था दिख्षा कापती हुई आवाज में अशोक की और देखती हुई बोली कौन हो तुम? है? क्या तुम्हारा दिमाग तो ठीक है दिख्षा? मैं अशोक हूँ ऐसे कैसे हो सकता है? तुम तो बेट पर सो रहे हो ना? दो दो अशोक कैसे हो सकते है? क्या बोल गई हो तुम? बेट तो खाली है? दिख्षा ने जैसे ही बेट पर नजर डाली है तो अब उस बीट पर कोई मौजूद नहीं था दिक्षा अपने दोनों हाथों से अपने सर को थाम कर घुटनों की बल बैठ गई वो चीकती हुई बोली आगर ये क्या हो रहा है मेरे साथ कुछ शन बाद निशा के कानों में कामिनी की आवाज टकराई कामिनी की आवाज सुनकर दिक्षा बोली तरह से चौक गई उसने जैसे ही अपने नजरे उठा कर उपर देखा तो उसके गले से एक जोरदार चीक निकल गई उसने देखा कामिनी वही वस्तर पहने हुए उसके सामने खड़ी हुई थी मगर उसका चहरा बेहत भयानक था उसकी आखों का रंग गहरा नीला था उसके चहरे की खाल लटक रही थी उसके शरीर पर मांस जगा जगा से सुखा हुआ था कामिनी भयानक अंदाज में हस्ती हुई दिक्षा की और देखकर बोली दक्षणी बाड़ी में तुम्हारा स्वागत है दिक्षा हमने तुम्हारा काफी सालों तक इंतिसार किया और आखिरकार तुम्हा ही गई इतना बोल कर कामिनी अपना बेहनक चहरा लिये हुए दिक्षा के ठेक सामने किसी जानवर की तरह गुटनों के बल बैठ गई दिक्षा ने देखा उसकी हड़िया बेहद लचीली हो चुकी थी अचानक कामिनी दिक्षा को देखकर अजीब से अंदाज में अजीब अजीब सी आवाजे निकालती हुई बुरी तरह से हसने लगी कामिनी की भैनक आवाज दिक्षा को अपने कानों में किसी हथोड़े जैसी मैसूस हो रही थी दिक्षा चीकती हुई वहीं पर बेहोश हो गई अगली सुबह दिक्षा की आग बेट पर खुली दिक्षा ने देखा अशोक उसे बहुत ही गौर से देखे जा रहा था दिक्षा पागलों की तरह इधर उधर देखने लगी मगर उसे अब सब कुछ सामान्य नजर आया उसने देखा कि कमरे की खिड़की खुली हुई है खिड़की से बाहर का द्रिशे साब साब दिखाई दे रहा था सुरज की हलकी हलकी किरने उसके कमरे के अंदर तक आ रही थी दिक्षा को अपना शरीर तूटता हुआ सा महसूस हो रहा था अशोक टेबल पर रखा हुआ एक कप उठाता हुआ दिक्षा से बोला तुम्हें पता है दिक्षा मैं पिछले एक घंट से तुम्हें उठा रहा हूँ लेकिन तुम इतने गोड़े बेच कर सो रही थी कि उठने का नाम ही ने ले रही थी सुबह से तीन कप चाय पी चुगा हूँ इतना कहकर अशोक ने चाय का कब दिक्षा की और बढ़ा दिया दिक्षा के दिमाग में अभी भी कल रात वाली गटना दौर रही थी चाय पी कर तुम फ्रेश हो जाओ हम कुछ दिर बाद अपने नए होटेल के जमिन देखने के लिए एक पहाड़ी पर चलेंगे जो मैंने खरी दिये दिक्षा डरते डरते अशोक की और देखती हुई बोली अशोक कल रात तुमने मेरी बातों पर विश्वास नहीं किया था ना लेकिन तुमारे सोने के बाद मेरे साथ फिर से एक दूसरी भयानक घटना घटित हुई दिक्षा अशोक को कल रात उसके साथ घटी उस दूसरी घटना के बारे में बताने लगी अशोक दिक्षा की बात को बहुत गोहर से सुनता रहा कुछ दिर बाद अशोक मुस्कुराते हुए बोला पागल हो गई हो क्या हां अरे दिना के बाद कामिनी जी हमें रूम में छोड़ कर गई थी उसके बाद मैं और तुम गहरी नीन में सो गए तुम बोल रही थी कि तुम्हारे साथ एक भ्यानक घटना घटित होई और तुमने मुझे कल रात उस घटना के बारे में भी बताया अरे मैंने तुम्हारी बात पर विश्वास नहीं किया दिख्षा तुमने जरूर सपना के अंदर सपना देखा होगा कभी-कभी ऐसा होता है कि हम सपना देखते हैं और उस सपने में एक और सपना देखते हैं और जब सुबह हमारी आँख खुलती है तो हमें सपने के अंदर का सपना काफी सच प्रतीत होता हुआ मैसूस होता है सच तो ये है कि तुम उस बुढ़े की बात से इतना घवरा गई हो कि तुमने अपने दिमाग में जरूरत से ज्यादा ट्रेंशन ले लिया है अब ज्यादा सोचों मत तयार हो जाओ हमें अभी निकलना है इतना कहकर अशोक कमरे से बाहर चला गया और दिख्षा गहरी सोच में डोग गई क्या वाकई उसने सपने के अंदर सपना देखा था या फिर वो हकीकत थी चाहे खत्म करने के बाद दिख्षा नहाद धुआ कर तयार हो गई अशोक कामनी के घर के बाहर उसका ही इंतिजार कर रहा था दिख्षा ने देखा सुबह के बग दक्षिनी बाड़ी में थोड़ा चहल पहल सी होने लगी थी मगर एक अजीब सा सन्नाटा भी पसरा हुआ था दिख्षा अशोक की कार के अंदर बैठ गई अशोक कार ड्राइव करने लगा दिख्षा कार की खिड़की से बाहर गहरी सोच में दक्षिनी बाड़ी के लोगों को गौर से देखे जा रही थी और साथ ही साथ दक्षिनी बाड़ी की पहाड़ी और हर्याली को भी सच तो ये था कि दक्षिनी बारी की सुन्दरता और उसके मनुरम द्रिश्य अब दिक्षा को सुखद हैसास नहीं बलकि एक अजीब सा हैसास की अनुभुती करा रहे थे कि तभी अचानत अशोक का मुबाइल बजने लगा अशोक गारी ड्राइब करते में मुबाइल से बाते करने लगा मगर दिक्षा ने उसे ऐसा करने से रोक लिया कितनी बार कहा है अशोक कि ड्राइब करते हुए मुबाइल पर बाते मत किया करो ओ, सौरी दिक्षा, इतना कहकर अशोक ने गाड़ी साइड में खड़ी कर ले और कार से बहार निकल कर मुबाईल पर किसी से बाते करने में ब्यस्त हो गया अशोक बाते करते हुए दिखशा से कुछ दूर चला गया दिखशा भी कार का दरवाजा खोल कर बहार निकल आई वो पहाडों की हर्याली को न्यार रही थे चारों और हलका हलका गोरा फैला हुआ था तभी दिख्षा के कानों में पीछे से एक आवाज टकराई तूने जो देखा था, सपना नहीं था, वो सच था उस आवाज को सुनकर दिख्षा बुरी तरह से चौक गई उसने जैसे ही पलट कर देखा, तो एक 35 वर्षे औरत लाल रंग के बेहद स्टाइलिश कपड़े पहनी हुई अजीब से अंदाज में दिख्षा को गुरे जा रही थी उस औरत के गले में अजीब प्रकार के चोटे-चोटे पत्थरों की मालाय टंगी हुई थी दिख्षा को वो ओरत किसी भी अंगल से देखने में तांत्रिक तो बिल्कुल भी नहीं लग रही थी कौन हो तुम? सवाल ये नहीं है कि मैं कौन हूँ सवाल ये है कि तु कौन है वस औरत की बात सुने के दिख्षा बोरी तरह से गवरा गई दिक्षा को कुछ भी समझ में नहीं आ रहा था कि आखिर वो अौरत उसको क्या समझाना जा रही थी आखिर तुम कहना क्या चाहती हो और कौन हो तुम मैं फिर से अपनी बात दोहराती हूं लड़की सवाल ये नहीं कि मैं कौन हूं सवाल ये है कि तू कौन है कि वो गहरी सोच में डोग गई, कि आखिर उस औरत को कल रात उसके साथ घटी घटना के बारे में कैसे पता, दिक्षा का दिमाग बुरी तरह से उलज कर रह गया, तुम्हें कैसे पता कि कल रात मेरे साथ कौन सी घटना घटी, और तुम्हें कैसे मालूम कि वो कोई सपना नह दक्षणी बाड़ी में उसी का शासन चलता है तू और तेरा पती यहाँ पर आए नहीं बलकि बुलाए गए है अभी भी समय है वापस लोट जा मैं तुम्हारी बकवास को आखिर क्यों मानूं ये तू भी समझ रही है लड़की कि मैं कोई बकवास नहीं कर रही हूँ याद रखना सूरज धलने के बाद तुम और तुम्हारा पती चाहकर भी यहां से नहीं जा पाओगे और फिर वो होगा जिसकी तूने कलपना तक नहीं की होगी तब ही दिक्षा के कंधे पर किसी ने हाथ रखा अचानक किसी के कंधे पर हाथ रखने से दिक्षा बुरी तरह से चौक गई उसने जैसे ही पलट कर देखा तो पीछे खड़ा हुआ अशोक सवालिया नजरों से देख रहा था देखो न अशोक ये औरत क्या कह रही है दिक्षा की बात पर अशोक सवालिया अंदाज में ही बोला कौन से औरत तुम किस की बात कर रही हो अरे जो मेरे सामने खड़ी हुई है लगता है तुम्हारा दिमाग खराब हो गया है दिक्षा मैं मुबाइल पर बाते करते हुए इतनी देर से देख रहा था कि तुम अकेले बाते कर रही थी अशोक की बात सुनकर दिक्षा के पैरुतले जमीन के सक गई उसने जैसे ही पलट कर देखा तो वहाँ पर कोई मौजूद नहीं था दिक्षा के दिमाग ने काम करना बंद कर दिया दिक्षा डर के कारण बड़बडाने लगी मेरी बात का यकीन करो अशोक मैं अकेले बात नहीं कर रही थी वो औरत सच में मेरे सामने मौजूद थी दिक्षा तुम पागल हो गई हो अगर वो औरत सच में तुम्हारे सामने थी तो कहां गई बला इतनी जल्दी वो कैसे गायव हो सकती है हमें वापस कामिनी जी के घर पर चलना है क्योंकि आगे का रास्ता खराब है खराब है? क्या मतलब खराब है? ये पहाड़ी इलाका है दिक्षा कल रात यहां पर कोई तुफान आया था उस तुफान में कोई बड़ा पीड तूटकर सड़क पर गिर गया है या तायाद बंद है अशोक की बात सुनकर दिक्षा के दिमाग में उसी औरत की बात गूंचने लगी दिक्षा घवराते हुए अशोक की और देखकर बोली हम वापस नहीं चल रहे हैं अशोक हम सीधे घर चल रहे हैं यह कैसी बाते कर रही हो तुम कामेनी जी नाराज हो जाएंगी चलो आओ दिक्षा ने अशोक को बहुत समझाने की कोशिस की मगर अशोक दिक्षा की एक भी बात सुनने को तयार ही नहीं था दिक्षा खामोशी से कार के अंदर बैठ गई कुछी समय के बाद दिक्षा कामेनी के घर पर अपने कमरे में खड़ी हुई थी दिक्षा के दिमाग में उस औरत की बाते बाहर बाहर गूंज रही थी उसका दिल किसी अनहुनी आशंका से बुरी तरह से काम रहा था दिक्षा के दिल में एक अजीब सा डर समाया हुआ था सच तो ये था कि वो जल से जल दक्षणी बाड़ी से निकल जाना चाहती थी बाहर का मौसम बुरी तरह से खराब हो चुका था हलकी हलकी बुंदा बुंदी शुरू हो गई थी और कुछ समय बाड उस हलकी हलकी बुंदा बुंदी ने एक तुफ़ानी वारिश का रूप ले लिया सूरज डल चुका था मगर दिक्षा अभी भी गहरी सोच में डोगे हुई थी उसका ध्यान अशुक की आवाद से तूटा दिक्षा कामिन जी हमें डिना पर बुला रही है क्या तुम डिना नहीं करोगी मुझे बिल्कुल भी भूख नहीं अशुक ऐसे कैसे चलेगा दिक्षा इस तरह से अगर तुम भूखी रहोगी तो बिमार पर जाओगी मुझे वास्ता में भूख नहीं है तुम जाओ दिक्षा का उत्रा हुआ चेहरा देखकर अशुक भी चिंतित हो गया ठीक है दिक्षा अगर तुम्हारा यहाँ पर मननी लग रहा है तो फिर हम कल सुबह ही यहाँ से वापस चले जाएंगे अशुक की बात सुनकर दिक्षा के चेहरे पर आधी चिंता चली गई दिक्षा मुस्कुराते हुए अशुक की और देखकर बोली मैं दक्षणी बाड़ी से बाहर निकलने के बाद ही कुछ खाऊ पियूँगी मुझे अंदर से इस समय बिल्कुल भी भूख नहीं है अशुक मुस्कुराता हुआ वहाँ से चला गया डिना करने के बाद अशुक दिक्षा के पास जाकर लेट गया दिक्षा आँखे बंद किया हुए लेटी हुई थी मगर सच तो ये था कि उसकी आँखों से नीन कोंसो दोर गायब थी अचानक आधी रात के वक्त दिक्षा और अशुक को कमरे में एक भूचाल सा आता हुआ मैसूस हुआ वो दोनों घवरा कर ओठ गये अशुक दिक्षा के चहरे की और घवराता हुआ देखने लगा दिक्षा डरती हुई बोली अने कहा था ना अशुक हमें यहां से चले जाना चाहिए लगता है लगता है उस उस औरत की बात सही थी दिक्षा ने इतना कहा ही था कि तभी तेज हवा के साथ दिख्षा के कमरे पर लगी हुई काच की बड़ी बड़ी छिड़कियों के शी से तूट कर चकना चूर हो गए उसके बाद का मनजर बड़ा ही डरावना था उस खाफनाद दृश्या को देखकर दिख्षा और अशोक के गले से जोरदार चीख निकल गई उन दोनोंने देखा तीन बड़ी बड़ी इंसानी आकार की चमगादडे बेहत देज रखतार से उड़ती हुए कमरे के अंदर आ गई वो तिनों चमगादड दिख्षा और अशोक के सामने खड़ी हुई उन्हें हैवानियों नजरों से देख रही थी अगले ही पर एक चमगादड ने कमरे कामनी का रोगदानी कर लिया ये देखकर अशोक की हैरत के इंतिहा नहीं रही अशोक घवराता हुआ कामनी की और देखकर बोला कौनों तुम मगर कामनी ने अशोक की बात का कोई जवाब नहीं दिया अगले ही पर कामनी के साथ खड़ी हुई दो चमगादड बेहत सुन्दर इस्त्री में परिवर्तित हो गई दिक्षा जो बेहट डरी हुई थी कामनी को सहमी हुई आँखों से लगातार देखे जा रही थी कामनी दिक्षा की और मुस्कुराती हुई देखकर बोली तुम्हारा स्वागत है बहन आखिरकार तुम यहाँ पर आही गई अब हम तीन से चार हो गए हैं क्या कहना चाहती हो तुम कौन हो तुम सब दिक्षा की बात सुनकर कामनी रहसे मही अंदाज में बोली सुबह तुम्हें जो रहसे मही औरत मिली थी क्या उसने तुम्हें मेरे बारे में कुछ नहीं बताया तुम्हें उस औरत के बारे में कैसे पता, वो तु सिर्फ मुझे दिखाई दे रही थी, वो तुम्हें सिर्फ इस वजह से दिखाई दे रही थी दीक्षा, क्योंकि वो औरत मरी हुई थी, और तुम्हारे अंदर एक शक्ती है, जो तुम्हें सबसे अलग बनाती है, उस औरत डायन डायन तो तुम भी हो दिक्षा ये बात अलग है कि तुम्हें कुछ भी याद नहीं तबी दिक्षा ने देखा तुफानी बारिश जो की बंद होने का नामी नहीं ले देए थी अचानक थम गई कुछी पलों में आसमान साफ हो गया और बड़ा सा चान्द आकाश में दिखाई देने लगा कामी ने मुस्कुराती हुई दिक्षा की और देखकर बोली आओ दिक्षा इस चान्द की किर्णे जैसे ही तुम पर पड़ेंगी तुम अपने असली रोप में आ जाओगी अपनी पहली बली तुम अपने पती की ही लोगी उसके बाद हम चारो दक्षणी बाड़ी में हमेशा की तरह शासन करेंगे और हम सब और ज्यादा ताकतवर हो जाएंगे ये क्या बकवास कर रहे हो तुम? मैं इंसान हूँ तुम्हारी तरह डायन नहीं हम सब डायने हैं दीक्षण हमारे दक्षणी बाड़ी में हजारों वर्षों से यही परंपरा चली जा रही है हमारे यहां कोई भी बच्चा पैदा होता है तो हम उसे इंसानों के बीच रहने के लिए भेज देते हैं ताकि वो इंसानों के तौर तरीके समझ सके उसे किसी ना किसी जरीय से दक्षणी बाड़ी में वापस बुला लेते हैं यकीन मानो दीक्षण इंसानी खोन और मांस बहुत स्वादेश्ट होता है आज रात के बाद तुम्हारा यही भोजन होगा इतना बोलकर कामिनी सही दोनों इस्त्रिया अपने बहानक रूप में आ गई उन तीनों ने दिक्षण को पकड़ लिया और खींचती हुई चंद्रमा की रोशनी के सामने ले गई कुछी पलों में दिक्षण के शरीर का आकार बदल गया देखते ही देखते दिक्षण एक इंसानी चमगादर में परिवर्थित हो गई दिक्षण हैवानी भरी नजरों से अपने पती की और देखने लगी ऐसा मत करो दिक्षण मैं तुम्हारा पती हूँ अपने आपको पहचानो तुम डायन नहीं हो इंसानो मगर अशुक की बात पर दिक्षण के उपर पोई असर नहीं पड़ा अशुक चीखता हुआ बोला तुम मेरी पत्नी हो दिक्षण अचानक दिक्षण को अपने अंदर एक अजीब सा परिवर्थन महसूस होने लगा उसके इस परिवर्थन को देख गई कामिनी और वो दोनों डाइने बोई तरह से चौक गई इसके अंदर इंसानी सुभाव हावी हो रहा है कि ये हमारे लिए खत्रा हो सकती है इसे मर ना होगा नहीं तो ये हम तीनों को मार देगी हम तीनों इसका मुकाबला नहीं कर सकते ये बहुत ताकत्वर है वो तीनों डाइने दिक्षा के उपर जपट पड़ी मगर अगले ही पग दिक्षा ने बड़ी फूर्ती से दोनों डाइनों का सर उनके धर से उखाड़ कर फेंग दिया अब किवल वहाँ पर कामिनी बची थी अचानक कामिनी अपने असली रोप में आ गई जो बेहट डरी हुई थी मगर दिक्षा ने उसकी कोई बात नहीं सुनी दिक्षा ने एक ही जटके में उसका सर उसके धर से उखाड़ कर फेंग दिया और बड़ी फूर्ती से तीनों का खून पी गई अशोक फटी फटी आँखों से दिक्षा को देख रहा था अगले ही शन दिक्षा अपने असली रोप में आ गई अब उसे अपने अंदर एक अजीब सा परिबर्तन महसूस हो रहा था उसके अंदर इंसानी और हैवानी दोनों सोच सवार थी यहां से चले जाओ अशोक और कभी वापस मताना मैं तुम्हें लिए बगर नहीं जा सकता दिक्षा तुम मेरी पत्नी हो मैं तुम्हारी पत्नी थी अशोक मुझे एक अजीब सा शैतानी एहसास हो रहा है अगर मैं तुम्हारे साथ अब कुछ समय और रही तो मैं अपने आपको रोक नहीं पाऊंगी और तुम्हारा खून पी जाऊंगी और ना जाने कितने इंसानों का खून पीऊंगी शायद यही मेरी नियती है इतना कहकर दिक्षा एक चमगादर में परिवर्तित हो गई और खिड़की से ओरती हुई विलप्त हो गई अशोक उसी रात आखों में आँसू लिये दक्षणी बाड़ी से चला गया अशोक आज भी दिक्षा का इंतजार करता है उसने फिर दुबारा शादी नहीं की